बच्चों, अब तक के अध्यायों में हमने अर्थशास्त्र विषय के बारे में काफ़ी कुछ जाना। बात करें अगर हम अर्थशास्त्र के एक सामाजिक विज्ञान से संबंधों की, तो इससे संबंधित भी बहुत सारे विषयों पर हमने जानकारी हासिल की। हमने देखा कि अर्थशास्त्र कृषि से किस प्रकार संबंधित है, उद्योगों से किस प्रकार से संबंधित है, साथ ही हमने ग्रामीण परिवेश के बारे में भी अर्थशास्त्र का क्या महत्व है, इस तरह की भी बहुत सारी जानकारियाँ हासिल की। अब हम इस विषय के अपने अंतिम अध्याय में देखेंगे कि कुल मिलाकर अगर हम इन सभी विषयों को जोड़कर अर्थशास्त्र से देखें तो प्रारंभ कहाँ से है और कहाँ तक ये अपने महत्व को ले जाता है। बात करें अगर हम केवल भारत की, तो भारत का आर्थिक विकास कहाँ से हुआ, कैसे शुरू हुआ, किस स्थिति तक पहुँचा, और साथ ही साथ अगर हम एक नज़र डालें अपने आसपास के जो सीमावर्ती देश है तो उनकी क्या स्थिति है आर्थिक विकास में, और एक छोटा सा तुलनात्मक अध्ययन करके देखें और देखें कि आ, क्या कारण है आ, जो भी उन्नति हुई है या जो अवनति हुई है उनके क्या कारण रहे। तो आइए सबसे पहले हम बात करें भारत के विकास की। जब हम विकास की बात करते हैं तो एक्चुअली ये जो शब्द है विकास, ये बहुत विस्तृत अर्थ रखता है। यहाँ पर हम न केवल आर्थिक विकास की बात करते हैं बल्कि इसके अंतर्गत हम आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक, भौगोलिक सभी तरह के विकास की बात करते हैं। अब अगर हम बात करें किसी देश के परिप्रेक्ष्य में तो वहाँ पर हम आर्थिक विकास के साथ साथ देखते हैं कि कृषि के क्षेत्र में क्या विकास हुआ, शिक्षा के क्षेत्र में क्या विकास हुआ, उद्योगों के क्षेत्र में क्या विकास हुआ, तकनीकों का विकास कितना हुआ, किस तरह से हुआ, वैज्ञानिक उपलब्धियाँ क्या-क्या हैं। तो केवल अगर हम विकास शब्द को देखें तो अपने आप में एक इतना विस्तृत और व्यापक है कि बहुत सीधे या सरल शब्दों में या संक्षिप्त शब्दों में हम इसको नहीं समझा सकते। आ, कुल मिलाकर अगर हम केवल भारत के आर्थिक विकास पर एक चर्चा करें और इसको हम स्टार्ट करें भारत के आर्थिक विकास के इतिहास की, तो हमको जाना पड़ेगा सिंधु घाटी सभ्यता में।
सिंधु घाटी सभ्यता को ही वास्तव में आर्थिक विकास का प्रारंभ माना जाता है। अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता के इतिहास को उठाकर देखें तो हम देखते हैं कि यही वो युग था जहाँ पर आ, हम ये मान सकते हैं कि व्यापार का थोड़ा बहुत विकास होना प्रारंभ हुआ। वास्तव में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार को यातायात से जोड़कर देखते थे और उनका मानना था कि अगर यातायात की जो सुविधाएँ हैं वो अच्छी हैं तो वहाँ पर व्यापार की संभावनाएँ काफ़ी अच्छी बनती हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि यही कुछ ऐसे कारण थे कि उस युग में उन्होंने यातायात के जो साधन थे उनका विकास करना प्रारंभ किया। दूसरी एक बात उन्होंने ये भी महसूस की कि व्यापार अगर करना है तो किसी न किसी प्रकार की मुद्रा की आवश्यकता होगी। तो ये भी देखा जा सकता है कि यही वो समय था जबकि एक प्रचलित मुद्रा यानी कुछ एक सिक्के जो एक मुद्रा के रूप में जिनका प्रयोग किए, किया जा सके इसका उन्होंने निर्माण किया। तो कुल मिलाकर हम सिंधु घाटी सभ्यता जो थी उसको हम ये मान सकते हैं कि आर्थिक विकास का एक प्रारंभिक पहलू, प्रारंभिक जो उदय है वो वहीं से शुरू हुआ। और सिंधु घाटी सभ्यता को अगर हम व्यापार से जोड़ के देखते हैं तो एक जो बहुत महत्वपूर्ण बात हमको देखने को मिलती है वो ये है कि लगभग 300 ईसा पूर्व जब व्यापार या वाणिज्य की आवश्यकता महसूस की जाने लगी उस समय जो एक महत्वपूर्ण कार्य किया गया वो था कि यहाँ पर जो बहुत सारे भारतीय उपमहाद्वीप है उनका एकीकरण किया गया और ऐसे ही राजनीतिक एकीकरण के कारण और सैन्य सुरक्षा के कारण जो बहुत सारे व्यवसाय थे उनको विकसित होने का अवसर मिला। चाहे हम बात करें उस युग में कृषि उत्पादकता के लिए, कृषि संबंधी व्यवसाय के लिए या अन्य प्रकार के व्यापारिक जो कार्य थे, कुल मिलाकर सिंधु घाटी सभ्यता को ही हम इसका श्रेय दे सकते हैं जिसने व्यापार की कम से कम अवधारणा को समझा, उसकी उत्पत्ति हुई और थोड़ा सा उसके विकास के क्षेत्र में भी उन्होंने कुछ कार्य करना प्रारंभ किया। तो फिलहाल हम आर्थिक विकास के इतिहास को इतना ही जानेंगे। आगे हम बढ़ेंगे और देखेंगे कि स्वतंत्रता के समय व्यापार व्यवसाय जो थे उनकी क्या स्थिति थी, किस किस क्षेत्र में देश की जो स्थिति थी उस पर एक नज़र डालें। तो जैसे कि हमने पिछले के कुछ अध्याय में भी देखे कि स्वतंत्रता के समय भारत की अगर हम व्यापारिक स्थिति की बात करें, उद्योगों की बात करें, शिक्षा की या कृषि की, तो बहुत अच्छी स्थिति नहीं थी। अगर हम बात करें कृषि की तो वहाँ पर हमने देखा कि उस समय जो कृषि हो रही थी वो परंपरागत तरीकों से ही हो रही थी। और दूसरी बात, कृषि जो थी वो कुल मिलाकर पूरे के पूरे देश की आजीविका का एक मुख्य स्रोत था। बहुत ज़्यादा उद्योग धंधे कुछ भी विकसित थे नहीं। परंपरागत तरीकों से कृषि होती थी और जितना उत्पादन चाहिए था जनसंख्या के पूर्ति के लिए, उतना उत्पादन किसी भी हाल में हो नहीं पा रहा था, प्राप्त नहीं किया जा सका था। आज़ादी के बाद धीरे धीरे जब कृषि क्षेत्र में विकास किया गया, जब ये आवश्यकता महसूस की गई कि जो जनसंख्या है देश की, कम से कम उसके भरण पोषण के लायक, उसके खाने के लायक तो अनाज उत्पन्न कर सके, तो फिर हमने देखा कि किस प्रकार धीरे धीरे कृषि के क्षेत्र में विकास के लिए बहुत सी योजनाएँ चलाई गई। हरित क्रांति और इसके साथ साथ बहुत सी जो कृषि संबंधी योजनाएँ थी उनके बारे में हमने पिछले के अध्यायों में काफ़ी विस्तार से जाना। तो ये कुछ ऐसी योजनाएँ थी जिससे कृषि के क्षेत्र में व्यापक विकास हुआ, विस्तार हुआ। पहले की अपेक्षा अब नई नई तकनीकों का प्रयोग किया जाने लगा, मशीनों का प्रयोग किया जाने लगा, साथ में जो बीज थे, उन्नत किस्म के बीज, उन्नत किस्म के खाद का प्रयोग किया जाने लगा। तो सरकार ने जब बहुत महत्वपूर्ण समझा इस बात को कि कृषि की उत्पादकता को किसी भी हाल में बढ़ाना देश की जनसंख्या के भरण पोषण के लिए बहुत ज़रूरी है, तो कृषि के क्षेत्र में बहुत सारे व्यापक प्रयास किए गए इसके विकास के लिए और अब हम देख रहे हैं कि धीरे-धीरे अब हम काफ़ी प्रगति कर चुके हैं कृषि के क्षेत्र में। वैसे ही स्वतंत्रता प्राप्ति के समय अगर हम शिक्षा की बात करें तो हमने देखा था कि शिक्षा जो थी उसका प्रतिशत जो था बहुत कम था, यानी 12 से 13 प्रतिशत कहा जा सकता है कि शिक्षित लोग थे और बाकी पूरी की पूरी जनसंख्या जो थी अशिक्षित थी। अब ये एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में देश के सामने आया कि शिक्षा का विस्तार कैसे किया जाए। तो हमने देखा कि बहुत सारी नई नई योजनाएँ लाई गई, लोगों को शिक्षा के प्रति प्रेरित किया गया, अभिप्रेरणा उनमें जागृत की गई कि शिक्षा क्यों जरूरी है। और उसके बाद जैसे कि पिछले अध्यायों में हमने देखा कि किस तरह बहुत सी योजनाओं के साथ साथ कम से कम अक्षर ज्ञान दिया जा सके, कम से कम उनको थोड़ा बहुत शिक्षित किया जा सके, इस तरह के बहुत सारे कार्य किए गए। और काफ़ी कुछ जो भी शिक्षा के क्षेत्र में विकास हुए, जो भी हम योजनाएँ संचालित की गई और उनका किस प्रकार क्रियान्वयन हुआ, किस प्रकार कितनी योजनाओं में सफलता हासिल की, इन सारे विषयों को हम बहुत विस्तार से पिछले अध्यायों में जान चुके हैं। बात करें अगर हम उद्योगों की, तो ब्रिटिश काल में जो सरकार की नीतियां थी, अंग्रेजों की जो नीतियां थी, उन्होंने ऐसी नीतियां बनाई कि कच्चे माल जो थे वो भारत के में जो प्राकृतिक संसाधन जो थे उनको पूरा का पूरा ब्रिटेन में सप्लाई करने की उन्होंने ऐसी नीतियां बनाई थी कि भारत का पूरा कच्चा माल वो ब्रिटेन भेज देते थे और उन्हीं से बना हुआ उत्पादित माल फिर वो भारत के लिए खरीदते थे। तो इस प्रकार की उनकी जो योजनाएं थी, कुल मिलाकर उन्होंने भारत के जो उद्योग धंधे थे उनको पूरी तरीके से चौपट करके रखा था। जैसे ही भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की, जब ये महसूस किया जाने लगा कि लोगों के रोजगार का जो मुख्य साधन है वो कृषि के साथ-साथ अन्य उद्योग धंधे भी होने चाहिए। तो उन्होंने उद्योग धंधों के क्षेत्र में बहुत सारे व्यापक विकास और विस्तार के लिए बहुत सारी योजनाएँ बनाई। लघु उद्योग, कुटीर उद्योग और वृहद उद्योगों के लिए बहुत सारी नीतियाँ बनाई गई। तो उस समय से न केवल सरकारी क्षेत्र में बल्कि निजी क्षेत्र की भी बहुत सारी इकाइयों को प्रोत्साहित किया गया ताकि एक तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिल सके और साथ ही देश के प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो सके। यानी कुल मिलाकर आर्थिक विकास का एक मुख्य आधार उद्योग धंधों को माना गया। तो इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे जहां पर स्वतंत्रता के बाद तुरंत उस समय ये ध्यान में रखा गया कि ये सारे जो तत्व हैं ये कहीं ना कहीं देश के आर्थिक विकास में काफ़ी सहयोगी सिद्ध होते हैं, तो इनके विकास के व्यापक प्रयास किए जाएं। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि ये जो गिरती हुई अर्थव्यवस्था थी, गिरती हुई कृषि उत्पादकता थी, उद्योग धंधों की जो दयनीय स्थिति थी, इन सब के निराकरण के लिए ज़रूरत थी एक ऐसे अर्थव्यवस्था के ढांचे की जो इन सभी को एक मजबूती प्रदान कर सके। तो इसको दृष्टिगत रखते हुए बहुत सारे निर्णय लेने पड़े। अब अगर हम बात करें कि कैसे इनको समझा जाए, किस प्रकार हम इसके विकास को समझें, तो इसके लिए जो भारतीय जो समकालीन अर्थशास्त्री थे उन्होंने भारत के आर्थिक इतिहास को दो भागों में बांट दिया। एक तो पहला आज़ादी के बाद का जो 45 साल था वो कैसा रहा और उसके बाद जो मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था जो पिछले दो दशकों में हमें देखने को मिली, उन दोनों का अलग-अलग अध्ययन करके हम इसके विकास को और अच्छे से समझ पाएंगे। बात करें अगर हम पहले यानी कि जब आज़ादी के बाद के जो 45 साल थे उस पर एक नज़र डालें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत मुख्य रूप से अर्थव्यवस्था में जो उदारीकरण की नीति अपनाई गई, निजीकरण की जो नीति अपनाई गई और साथ ही साथ वैश्वीकरण की नीति जो अपनाई गई, ये तीनों नीतियाँ ऐसी थी जिन्होंने जो देश की जो समस्याएं थी, चाहे वो औद्योगिक हो, आर्थिक या कृषि क्षेत्र से संबंधित हो, सभी समस्याओं का सामना करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। बात करें अगर हम उदारीकरण की तो एक ऐसी नीति लाई गई जिसमें सरकार ने जो बहुत सारे प्रतिबंध लगा रखे थे उद्योगों पे, व्यापार पे, व्यवसाय पे, जो कड़े प्रतिबंध थे उनमें ढील दी गई, उनमें थोड़ी सी उदारता बरती गई और इसका एक सबसे बड़ा एक उद्देश्य हम कह सकते हैं ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को व्यापार, उद्योग, व्यवसाय के क्षेत्र में लाया जाए। जो निवेशक हैं उनको प्रोत्साहित किया जाए, उनको इन क्षेत्रों में लगाया जाए। तो ये उदारीकरण की जो नीतियाँ थी वो काफ़ी हद तक सफल साबित हुई देश की अर्थव्यवस्था के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान निभाने के लिए। उदारीकरण को हमने पिछले अध्याय में काफ़ी विस्तार से जाना है। सेकंड इसका जो पार्ट था वो था वैश्वीकरण। ग्लोबलाइजेशन में भी हमने देखा कि पूरा विश्व एक है, इस दृष्टि को आधार मानते हुए जो व्यापार व्यवसाय की जो क्रियाएं थी वो पहले से काफ़ी विस्तृत कर दी गई। ये एक ऐसा बिंदु था जहां से देश के आयात और निर्यात दोनों ही व्यापार को प्रोत्साहन मिला। अब इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता ये थी कि न केवल इससे विदेशी मुद्रा की प्राप्ति हुई, आयात का वो एक बहुत अच्छा स्रोत बना विदेशी मुद्रा की प्राप्ति हो जाने से, बल्कि देश के लोगों को बहुत सारी उत्कृष्ट वस्तुओं के उपभोग का भी अवसर मिला। इसी तरह हम इसका तीसरा जो बिंदु शामिल इसमें किया गया उस पर एक नज़र डालें तो हमने देखा कि निजीकरण यानी कि प्राइवेटाइजेशन भी एक ऐसा बिंदु था जिसने काफ़ी हद तक उद्योग, व्यवसाय और व्यापार को प्रोत्साहित किया, बढ़ावा दिया। निजीकरण की अगर एक बात करें तो एक ऐसी स्थिति थी जब सरकार ने बहुत सारे क्षेत्रों को निजी इकाइयों के लिए, निजी जो संस्थाएं थी उनके लिए खोल दी। इसके पहले जो कुछ ही क्षेत्रों में निजी व्यक्ति जो थे वो व्यवसाय या व्यापार कर सकते थे, बाकी अधिक से अधिक क्षेत्रों को सरकार ने अपने हाथों में ले रखा था। लेकिन निजीकरण की जब प्रक्रिया लाई गई तो उस समय सरकार ने बहुत कम पाँच या छः जो व्यवसाय हैं उनको अपने हाथ में रखा और बाकी सभी उद्योग व्यवसाय को निजी क्षेत्र के लिए खुला छोड़ दिया। इसका परिणाम हम आज भी देख रहे हैं कि हमको अपनी आवश्यकता की लगभग सभी वस्तुएं बहुत आसानी से बाजार में उपलब्ध हो जा रही हैं। इन सभी योजनाओं का, चाहे हम निजीकरण की बात करें, वैश्वीकरण या उदारीकरण, इन सबका प्रभाव न केवल उत्पादन क्षेत्रों पर पड़ा बल्कि सेवा क्षेत्रों पर भी इनका बहुत अच्छा सकारात्मक प्रभाव पड़ा। बात करें अगर सेवा क्षेत्रों की तो यहाँ पर जो मुख्य बिंदु था वो था सूचना और प्रौद्योगिकी का विकास। अब सूचना और प्रौद्योगिकी के विकास को अगर हम देखें तो केवल सार्वजनिक क्षेत्र ने ही नहीं बल्कि निजी क्षेत्र में ने भी सूचना और प्रौद्योगिकी के विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और इसी का परिणाम है कि सेवा क्षेत्र में हम काफ़ी प्रगति कर पाए हैं। एक नज़र डालें अगर हम सूचना और प्रौद्योगिकी के विकास पर तो हम देखते हैं कि वास्तव में जहां पर पहले टेलीफोन से हम बात करते थे उसकी जगह मोबाइल फ़ोन ने ले ली। एक दूसरे से कनेक्टिविटी बहुत आसान हो गई, चाहे हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर हो, एक राज्य से दूसरे राज्य में हो या एक देश से दूसरे देश में हो, मोबाइल सेवा जो है सूचना प्रौद्योगिकी के विकास के लिए हम ये कह सकते हैं कि एक वरदान साबित हुआ अगर हम इसका सकारात्मक प्रयोग करें तो। साथ ही हमने देखा कि बहुत सारी जो कंपनियां थी वहां पर लोगों को रोजगार प्राप्त हुआ और ये कंपनियां ऐसी थी जहां पे लोगों को निवेश का भी एक अवसर प्राप्त हो सका। कृषि के क्षेत्र में अगर हम बात करें कि ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और लिबरलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण, निजीकरण और उदारीकरण ने कैसे अपनी भूमिका निभाई, तो हमने देखा कि कृषि में जहां पर हम पहले परंपरागत साधनों पर ही पूरी तरीके से निर्भर थे, अब हमने पहले की अपेक्षा अधिक उन्नत खाद, उन्नत बीजों का प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया है। यानी कि अब हमारी जो कृषि उत्पादकता है वो पहले से काफ़ी बढ़ गई है। इतना ही नहीं बल्कि अब जो कि हम पहले देखते थे कि जो जनसंख्या थी उसके भर के उसकी पूर्ति का भी अनाज उत्पन्न हम नहीं कर पा रहे थे, लेकिन जैसे जैसे आर्थिक विकास होता गया वैसे वैसे हम अतिरिक्त जो है खाद्यान्न की आपूर्ति हम करने लगे, यानी कि अपने प्रयोग का खाद्यान्न हम उत्पादन करने लगे और साथ ही हम बचे हुए खाद्यान्न का निर्यात भी करने लगे। तो एक बहुत बड़ी प्रगति के रूप में हम इसको मान सकते हैं कृषि के क्षेत्र में। वैसे ही शिक्षा के क्षेत्र में भी काफ़ी प्रगति हुई, जहां हम देख रहे थे कि एक और स्वतंत्रता के तुरंत बाद अगर शिक्षा के प्रतिशत की बात करें तो वो 12 से 13-14 प्रतिशत तक ही सीमित हो गया था। वहीं हमने देखा कि किस प्रकार बहुत सी योजनाएं लाई गई शिक्षा के क्षेत्र में और आज अगर हम बात करें तो लगभग चौहत्तर से पचहत्तर प्रतिशत हम शिक्षा का एक आंकड़ा यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन सब विकास के पीछे कहीं ना कहीं वो आर्थिक योजनाएं, कहीं ना कहीं वो बनाई गई योजनाएं शामिल थी जिनका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य आर्थिक विकास करना था। साथ ही यहाँ पर अगर हम देखें चिकित्सा के क्षेत्र में, तो चिकित्सा के क्षेत्र में भी बहुत ज़्यादा बोलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि पहले जो स्वास्थ्य सेवाएं थी उसकी अपेक्षा अब की जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो काफ़ी बेहतर हैं। न केवल सार्वजनिक क्षेत्र बल्कि निजी क्षेत्र भी चिकित्सा के क्षेत्र में काफ़ी अच्छी सेवाएं दे रहे हैं और साथ ही साथ अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थानों के स्थापना के साथ साथ चिकित्सा के क्षेत्र में अब काफ़ी वृद्धि देखने को मिल रही है। वैज्ञानिक उपलब्धियों पर एक नज़र डालें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे वैज्ञानिक आविष्कार होते रहे और लगातार सतत जारी हैं। परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में अगर हम देखें तो वहाँ पर भी हमने व्यापक प्रगति की है। एक महत्वपूर्ण यहाँ पर विकास हम देखें तो हमने यहाँ पर देखा कि भारत जो है वो एक अंतरिक्ष शक्ति के रूप में लगातार उभर रहा है। बात करें अगर हम तो मंगल ग्रह का एक पहला मिशन जो 2014 में लॉन्च किया गया, उसके बाद हमने देखी कि हमने अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी लगातार सतत जो है बहुत सारी उपलब्धियां हासिल की।
भारत के आर्थिक विकास के बारे में हमने बहुत सी जानकारियाँ हासिल की, न केवल इस अध्याय में बल्कि इस पूरे विषय के पिछले कई अध्यायों में हमने देखा कि किस प्रकार भारत स्वतंत्रता के समय अपनी गिरी हुई अर्थव्यवस्था को सुधारना उसने प्रारंभ किया और फिर कैसे धीरे-धीरे वो आगे बढ़ा। इस अध्याय के दूसरे पार्ट की अगर हम बात करें, यानी कि भारत की अन्य सीमावर्ती देशों के साथ अगर एक विकास के परिप्रेक्ष्य में तुलनात्मक अध्ययन करें, इस पर एक नज़र डालें तो हम सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि भारत, चीन और पाकिस्तान, यानी भारत के सीमावर्ती देशों की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम कंपेयर करें चीन और पाकिस्तान से, तो आइए देखते हैं कि किस तरह के हमको आंकड़े देखने को मिलते हैं। सबसे पहले एक नज़र डालें चीन के विकास पर, तो यहाँ पर हमने पाया 2017 के प्राप्त आंकड़ों के आधार पर जब हमने तुलना करना प्रारंभ किया तो हमने देखा कि 2017 में चीन का जो सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी था वो लगभग 12.4 ट्रिलियन यूएसडी अमेरिकी डॉलर था। ये एक इतनी बड़ी अमाउंट है कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये चीन जो था वो यूएस के बाद सबसे बड़े आर्थिक एक विकास की प्रक्रिया के रूप में सामने दिखाई दिया। अब अगर एक नज़र डालें कि क्या था इसकी उपलब्धि का कारण, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसकी जो अर्थव्यवस्था थी वो केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था थी, सेंट्रलाइजेशन इसका मुख्य बिंदु था, जिसके बारे में हमने पहले भी देखा कि कितना महत्वपूर्ण होता है और एक नियोजित प्रक्रिया के तहत इसने अपना कार्य करना प्रारंभ किया। दूसरी एक जो महत्वपूर्ण बात थी उसकी ये थी कि निर्यात संबंधी घरेलू उत्पादन जो था उस पर इसका ध्यान केंद्रित हुआ। बहुत ज़्यादा उसने कोशिश की कि उसने वो जो भी अपने देश में प्रोडक्शन कर रहा है ज़्यादा से ज़्यादा निर्यात वो दूसरे देशों में कर सके और विदेशी मुद्रा अर्जन कर सके। आप भी अपने जीवन में देखते होंगे कि हम जिन चीज़ों का प्रयोग करते हैं मैक्सिमम वो जो चीज़ें होती हैं वो चाइना की बनी होती हैं। कई बार हम ध्यान देते हैं, जो लोग बहुत अवेयर हैं अपने देश को लेके, इकोनॉमी को लेके, वो ध्यान भी देते हैं। कोई भी चीज़ खरीदने के पहले वो सोचते भी हैं, देखते भी हैं कि मेड इन इंडिया है, फिर मेड इन चाइना है। लेकिन बहुत से लोगों का ध्यान अभी भी इस ओर नहीं गया है कि हम भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत कर रहे हैं या फिर हम अपने घर में जिन उत्पादों को भर के रखे हैं उससे चीन की अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है। एक प्रैक्टिकली अगर आप अपने 10 सामान को उठा के देखें तो आप पाएंगे कि उसमें से 7 से 8 सामान जो होते हैं वो मेड इन चाइना के होते हैं। तो ये जो पॉलिसी थी ये सबसे बड़ी पॉलिसी थी जिससे चीन जो है वो अमेरिका के बाद एक सबसे बड़ी जीडीपी से संबंधित एक कह सकते हैं हम कि आर्थिक शक्ति के रूप में वो उभर गया। साथ ही सस्ते श्रम बल की उपलब्धता भी एक महत्वपूर्ण जो इसका कारण थी।
चीन की जनसंख्या के बारे में आप सभी जानते हैं कि काफ़ी जनसंख्या है चीन की, इसलिए ही वो कारण था जिससे सस्ते श्रम बल यानी सस्ते श्रमिक उपलब्ध हुए और इन सस्ते श्रमिकों के द्वारा उसने अपने प्रोडक्शन में भी काफ़ी ग्रोथ की, तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण रहा। बहुत ज़्यादा हम इस पे चर्चा न करते हुए अगर इसकी तुलना करें हम भारत के विकास से और 2017 के आंकड़ों पर नज़र डालें तो यहाँ हमने पाया कि 2017 में भारत की जो जीडीपी थी वो लगभग 2.439 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर थी। दूसरा हमने यहाँ पे देखा कि उन्नीस सौ इक्यावन से 2017 के बीच की जो अवधि थी उसमें हालांकि इसमें वृद्धि हुई थी, लगभग 5.17% के लगभग की वृद्धि हुई थी। और साथ ही साथ ये भी माना जा सकता है कि उन्नीस सौ इक्यावन के बाद का जो समय था वही एक ऐसा समय था जबकि भारत के जीडीपी में जो वृद्धि की दर थी वो काफ़ी स्पीड में बढ़ी। अब एक नज़र डालें कि इसके कारण पे, तो कारण हम ये कह सकते हैं कि जैसे कि हमने अभी अपने अध्याय में देखा कि निजीकरण यानी कि प्राइवेटाइजेशन, उदारीकरण यानी कि लिबरलाइजेशन और वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन, ये तीन ऐसी पॉलिसियां थी जिनके कारण भारत की जो जीडीपी ग्रोथ थी वो बढ़ने लगी और एक आर्थिक विकास में वो गति पकड़ने लगा। अब अगर हम बात करें तीसरे देश की यानी कि पाकिस्तान की, 2017 के आंकड़ों के अकॉर्डिंग इस पर अगर अगर हम एक नज़र डालें तो यहाँ पर हमने पाया कि 2017 में पाकिस्तान का सकल घरेलू उत्पाद जो था वो था दो सौ इकहत्तर दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर। एक अनुमान के तहत हमने ये पता लगाया। और दूसरा जो है हम देखा, हमने देखा कि 1960 से 2017 के बीच इसने अपनी अर्थव्यवस्था में लगभग 4.14% की वृद्धि कर ली थी। साथ ही एक बात ये भी देखने को मिली कि 1980 के जो दशक थे उनके मध्य में पाकिस्तान की जो जीडीपी थी वो काफ़ी तेज से, पहले की अपेक्षा काफ़ी तेज उसमें वृद्धि हुई। और हम ये मान सकते हैं कि कहीं ना कहीं उसने आर्थिक सुधार की जो नीतियां अपनाई उन्हीं के ये परिणाम थे। इन आंकड़ों के आधार पर हम कह सकते हैं कि लगभग इसका जो पाकिस्तान का जो आर्थिक विकास था वो लगभग भारत के आर्थिक विकास के समकक्ष ही हम उसको कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम देखें तो 2008 के आरंभ से हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान का जो आर्थिक विकास था वो डगमगा गया और नीचे जाता गया, वो डाउन होता चला गया। इसके कारणों पर अगर हम एक नज़र डालें कि ऐसा क्यों हुआ, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक तो इसकी जो सबसे बड़ी समस्या है कि आतंकवाद से पूरी तरीके से जकड़ा हुआ है, माने या ना माने, लेकिन ये कहा जा सकता है कि बहुत सारा सारी एक जो धनराशि जो वो अपने विकास कार्यों में लगा सकता था उसका कहीं ना कहीं उसने दुरुपयोग किया है। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है कि घरेलू और विदेशी जो निवेशक थे उनका विश्वास डगमगा गया।
घरेलू जो उद्योगपति थे उसके अपने देश के न वो इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, ना दूसरे देश के लोग इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि एक राष्ट्रीय पटल पर एक जो उसकी स्थिति, एक जो छवि होनी चाहिए वो उसने शायद कहीं ना कहीं खराब कर ली। तीसरा हम इसमें कह सकते हैं कि भ्रष्टाचार और राजनीतिक अस्थिरता, राजनीति में भी लगातार हो रहा उथल-पुथल, जैसे कि आप न्यूज़ में देखते होंगे, तो ये सारे ऐसे कारण बने जिस जो लगातार उसकी अर्थव्यवस्था को डाउन लेवल पर ले, पर ले जाता गया। अब अगर हम बात करें भारत, पाकिस्तान और चीन तीनों के तुलनात्मक अध्ययन की, तो जो बिंदु हमको निकल कर हमारे सामने आते हैं वो हम देखें। एक तो जीडीपी वृद्धि के मामले में चीन ने भारत और पाकिस्तान दोनों को काफी पीछे छोड़ दिया, जैसे कि हमने अभी जाना कि किस प्रकार उसकी अर्थव्यवस्था ग्रोथ करती गई। दूसरा हमने देखा कि भारत का प्रदर्शन पाकिस्तान से तो काफी बेहतर रहा, लेकिन फिर भी चीन से वो पिछड़ा हुआ रहा। तीसरा एक हमको देखने को मिला कि चीन की जो सफलता का श्रेय है वो कहीं ना कहीं राजनीतिक स्थिरता और वहाँ के देशवासियों का अपने देश के प्रति लगाव, प्रेम, समर्पण देखने को मिला। बात करें अगर हम चीन की अर्थव्यवस्था की, चीन की जीडीपी की, उसकी आर्थिक स्थिति की, तो उसने कुछ इस तरह प्रगति की कि न केवल भारत, पाकिस्तान पड़ोसी देश, बल्कि विश्व के तमाम देश उसके इस आर्थिक विकास को देखकर चकित रह गए। आकलन करना होगा हमको, सोचना होगा, समझना होगा कौन-कौन से ऐसे कारण हैं, कौन-कौन सी ऐसी दशाएं हैं जिसके कारण बहुत कम समय में कोई देश इतनी आर्थिक उन्नति कर लेता है। इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि एक देश किस प्रकार अपने आर्थिक विकास का एक सफर प्रारंभ करता है, कौन-कौन सी चुनौतियां उसके सामने आती हैं, किस तरह से वो इन चुनौतियों का सामना करता है, कैसे वो ग्रोथ करता है। ये केवल एक अध्ययन के दृष्टिकोण की बात नहीं करता, बल्कि ये आपको एक सोचने का, समझने का और चिंतन करने का भी अवसर देता है कि किस प्रकार हम अपने देश के विकास में, आर्थिक विकास में अपना सहयोग दे सकते हैं।